ओम शांति। आज की अव्यक्त मुरली की तारीख है तेईस एक उनहत्तर ट्वेंटी थ्री जनवरी नाइनटीन सिक्सटी नाइन की। अव्यक्त बाप दादा की गुलजार दादी द्वारा चलाई गई मुरली। इसका शीर्षक है, अस्थियाँ हैं स्थिति की स्मृति दिलाने वाली। यहाँ पर बाबा ने अस्थियों की बात कही है, क्योंकि ब्रह्मा बाबा 1969 में अव्यक्त हुए थे। उसी के बाद से ये मुरलियाँ दादी गुलजार के द्वारा, बाप दादा द्वारा चलाई गई। तो उसमें मुरली का शीर्षक जो है वो है, अस्थियाँ हैं स्थिति की स्मृति दिलाने वाली। बाबा कहते हैं, बच्चे, आज मैं आप सभी बच्चों से अव्यक्त रूप में मिलने आया हूँ। जो मेरे बच्चे अव्यक्त रूप में स्थित होंगे वही इसको समझ सकेंगे। आप सभी बच्चे अव्यक्त रूप में स्थित हो, किसको देख रहे हो? व्यक्त रूप में या अव्यक्त रूप में? बाबा पूछ रहे हैं, आप सभी अव्यक्त रूप में स्थित हो, किसको देख रहे हो? व्यक्त रूप में या अव्यक्त रूप में? आप अव्यक्त हो या अव्यक्त? आप व्यक्त हो या अव्यक्त? अगर व्यक्त में देखेंगे तो बाप को नहीं देख सकेंगे, अगर व्यक्त में देखेंगे तो बाप को नहीं देख सकेंगे, क्योंकि बाबा तो साकार में शरीर छोड़ चुके थे अपना। तो उन्होंने कहा अगर व्यक्त में देखेंगे तो बाप को नहीं देख सकेंगे। आज अव्यक्त वतन से मुलाकात करने आया हूँ। अव्यक्त वतन में आवाज़ नहीं, परंतु यहाँ आवाज़ में आया हूँ। आप सभी बच्चों के अंदर में कौन सा संकल्प चल रहा है? अभी ये अव्यक्त मुलाकात है। जैसे कल्प पहले मिसल बच्चों से रूह रेहान चल रही है। रूह रेहान करने मीठे मीठे बाबा ने आप सभी बच्चों से मिलने भेजा है। जो थे वही अब भी है। दो तीन दिन पहले मीठे मीठे बाबा से रूह रेहान चल रही थी। रूह रेहान क्या है मालूम है? बाबा ने कहा, बोला वतन का अनुभव करने के लिए तैयार हो? क्या जवाब दिया होगा? यही कहा होगा, जो बाप की आज्ञा जैसे चलाएंगे, जहाँ बिठाएंगे, जिस रूप में बैठाएंगे। यही जवाब बच्चों ने दिया होगा। तो बाबा ने कहा, बच्चों के अंदर यही संकल्प होगा कि बाप दादा ने छुट्टी क्यों नहीं ली। जब ब्रह्मा बाबा अव्यक्त हुए थे, जब उन्होंने अपना शरीर छोड़ा था, तो बच्चों के मन में ये संकल्प ज़रूर आता होगा कि ब्रह्मा बाबा ने, बाप दादा ने छुट्टी क्यों नहीं ली, हमें बताया क्यों नहीं कि अब हम अव्यक्त हो जाएंगे। तो बाबा ने भी ये कहा कि बाबा ने कहा अगर सभी बच्चों को बिठाकर छुट्टी दिलाऊं तो छुट्टी देंगे? अगर सभी बच्चों को बिठाकर बाबा कहते कि अब हम अव्यक्त स्थिति में जा रहे हैं या अब हमें शरीर छोड़ना है, तो बच्चे छुट्टी देते? तो आप भी बच्चों को देख, सर्विस को देख बच्चों के स्नेह में आ जाएंगे। अगर बाबा बाबा जो है बच्चों से कहते कि हम छुट्टी लेना चाहते हैं और बच्चे कहते नहीं तो बाबा भी बच्चों का देखकर, सर्विस को देखकर, बच्चों को देखकर स्नेह में आ जाएंगे। इसीलिए जो बाप ने कराया, जो शिव बाबा ने कराया, वही ड्रामा की भावी कहेंगे। व्यक्त रूप में नहीं तो अव्यक्त रूप से मुलाकात कर ही रहे हैं। सर्विस की वृद्धि वैसे ही है, बच्चों की याद वैसे ही है, लेकिन अंतर ये है कि वह व्यक्त में अव्यक्त था और यह अव्यक्त ही है। जो नैनों की मुलाकात जानते होंगे, जो बच्चे बाप दादा के से नैनों की मुलाकात दृष्टि जो बाबा देते थे, तो बाबा कह रहे हैं कि जो नैनों की मुलाकात जानते होंगे वह नैनों से इस थोड़ी सी मुलाकात में अपने प्रति शिक्षा डायरेक्शन ले लेंगे कि बाबा क्या कहना चाहते हैं। आप सभी को वतन में तो आना ही है, सभी बच्चों को वतन में जाना है, तो बच्चों से मुलाकात करने के लिए हर वक्त हर समय तैयार ही रहते हैं। अब जहाँ तक बच्चों की जितनी बुद्धि क्लियर होगी, बाबा ने कहा जिन बच्चों की जितनी बुद्धि क्लियर होगी उसी अनुसार ही अव्यक्त मिलन का अनुभव कर सकेंगे। आज भी ड्रामा में हम बच्चों की जितनी बुद्धि क्लियर होती है उतना अच्छा कनेक्शन हमारा बाबा से होता है। तो बाबा ने कहा जितनी बच्चों की बुद्धि क्लियर होगी उसी अनुसार ही अव्यक्त मिलन अनुभव कर सकेंगे। शक्ति स्वरूप में स्थित हैं, दीदी से जैसे साथ थे वैसे ही हैं, अलग नहीं। अभी शक्ति स्वरूप का पाठ प्रत्यक्ष में दिखाना है, अभी शक्ति स्वरूप का पाठ प्रत्यक्ष में दिखाना है। जो बाप की शिक्षा मिली है वह प्रैक्टिकल में करके दिखाना है। शक्ति सेना बहुत है, अभी पूरा शक्ति स्वरूप बन जाना है। बाबा ने कहा जो बाबा से शिक्षा मिली है उसको प्रैक्टिकल करके दिखाना है। और शक्ति सेना तो बहुत बड़ी है बाबा की। अभी क्या है, अब अभी पूरा शक्ति स्वरूप बन जाना है। अभी तक बच्चे और बाप के स्नेह में चलते रहते, अब फिर बाप से जो शक्ति मिली है उस शक्ति से औरों को ऐसा शक्तिवान बनाना है। जो बाबा से शक्तियाँ बच्चों को मिली हैं, हम हम सब बच्चों को जो बाबा से शक्तियाँ मिली हैं उस शक्ति से हमें क्या करना है, औरों को भी शक्तिवान बनाना है। वही बाप के स्नेही बाप के साथ अंत तक रहेंगे। कौन बच्चे बाबा के साथ अंत तक रहेंगे? जो बच्चे बाबा से शक्ति लेके औरों को भी शक्तिमान बनाएंगे वही बच्चे बाप के साथ अंत तक रहेंगे। अभी मीठे मीठे बाबा दृश्य दिखला रहे हैं। आप सभी बच्चों का आप अस्थियां उठा रहे थे। बाबा दृश्य दिखला रहे थे कि ब्रह्मा बाबा की सभी बच्चे अस्थियां उठा रहे थे। तो बाबा कह रहे हैं अस्थियों को नहीं देखना। बच्चे क्या होता है, इतना प्रेम में थे उस वक्त, इतना स्नेह में थे, ब्रह्मा बाबा के तो वो अस्थियों को उठाते जाते थे और देखते जाते थे। जैसे अभी हम लोगों ने, अब तो गुलजार दादी भी हमारे बीच में नहीं रही। हम लोग जब गुलजार दादी गई तो हमें ऐसा लगा कि अब कैसे होगा, क्या होगा, अब तो हम बाबा से मिलन भी नहीं मना पाएँगे, लेकिन बाबा हमारे साथ जब तक ये संगम है अंत तक रहेगा। तो बाबा ने कहा आप जो अस्थियाँ उठा रहे हो, अस्थियों को नहीं देखना, स्थिति को देखना है। ये अस्थियाँ स्थिति स्वरूप हैं, एक एक रग में स्थिति थी। ये अस्थियाँ क्या है? स्थिति स्वरूप है। बाबा की, ब्रह्मा बाबा की या गुलजार दादी की एक एक रग में स्थिति थी। तो बाहर से वह अस्थियों को रखा है, परंतु इसका अर्थ भक्ति मार्ग का नहीं उठाना। बाहर से तो वह अस्थियों को रखा है, लेकिन इसका अर्थ भक्ति मार्ग का नहीं उठाना। इन अस्थितियों में, इन जो अस्थितियाँ हैं, अस्थियाँ हैं, इसमें जो स्थिति भरी हुई है, हमेशा उसको देखना है। इन अस्थियों में जो स्थिति भरी हुई है, जो बाबा की, ब्रह्मा बाबा की स्थिति थी, हमेशा शिव बाबा से कनेक्शन, जो उनके बाबा ने कल की मुरली में कहा था ना, सन शोज फादर। तो जैसे जो बच्चे होते हैं वो किसको शो करते हैं? हमारे फादर को अपने। तो जो इनकी स्थिति थी, अब उनको देखना है, तो हमेशा स्थिति को देखना है। साधारण मनुष्यों को ये बातें इतनी समझ में नहीं आएँगी। अगर साधारण मनुष्य ये जो बाबा की हम अव्यक्त मुरली पढ़ रहे हैं, उनकी समझ में नहीं आएगी। बच्चों का स्नेह है और सदा ही रहेगा, 21 जन्म तक रहेगा। आप सभी सतयुगी दुनिया में साथ नहीं चलेंगे। बाबा पूछ रहे हैं, आप सभी से सतयुगी दुनिया में साथ नहीं चलेंगे, राज साथ नहीं पाएँगे, साथ ही हैं, साथ ही रहेंगे जन्म जन्मांतर तक। हम सब ब्राह्मण आत्माएँ बाबा के साथ ही रहेंगे, ब्रह्मा बाबा के साथ हैं, साथ थे, साथ रहेंगे। 21 जन्म तक राज्य भाग उनके साथ रहेंगे। कभी ऐसा नहीं समझना, बाबा कह रहे हैं, शिव बाबा समझा रहे हैं, कभी ऐसा नहीं समझना बाप है दादा नहीं या दादा है तो बाप नहीं। हम दोनों एक दूसरे बल एक पल भी अलग नहीं हो सकते। कितनी अच्छी बात बाबा का और ब्रह्मा बाबा का इतना प्यार आपस में, इतना स्नेह था। तो शिव बाबा ये बात कह रहे हैं कि हम दोनों एक दूसरे से एक पल भी अलग नहीं हो सकते। ऐसे ही अप, अपने आप को त्रिमूर्ति ही समझो। इसीलिए कहते हैं त्रिमूर्ति का बैज हमेशा साथ रखो। जब ब्रह्मा, विष्णु और शंकर तीनों को देखते हो तो आपको भी त्रिमूर्ति की याद अर्थात अपना स्वरूप और बाप दादा की याद, त्रिमूर्ति की स्थिति मशहूर है। इसमें ही आप सभी बच्चों का कल्याण है। कल्याणकारी बाप जो कहते हैं, जो कराते हैं, उसी में कल्याण है। कल्याणकारी बाप जो कहते हैं, जो कराते हैं उसी में ही कल्याण है। इस एक एक महावाक्य में एक एक नज़र में बहुत कल्याण है। बाबा ने कहा इस एक एक महावाक्य में जो भी बाबा के महावाक्य हैं उसमें एक एक नज़र में बहुत कल्याण ही छुपा है। लेकिन स्थूल को परखने वाले कोई अनन्य और महारथी बच्चे हैं। इसको परखने वाले कल्याण है, उसको समझने वाले बाबा कह रहे हैं कोई अनन्य और महारथी बच्चे हैं। अब बाबा कह रहे हैं आप, अब आप भी इतना ही शीघ्र कर्मातीत स्थिति में स्थित रहने का पुरुषार्थ करो। जैसे यहाँ हर समय बाप दादा के साथ व्यतीत करते थे, वैसे ही हर कर्म में हर समय अपने को साथ ही रखो, अपने इसको बाबा से कंबाइंड ही रखो। बाप दादा को समझो हमारे साथ है। हर चीज़ में बाबा का आह्वान करो। जब खाना खाते हो तो बाबा हमारे पास आओ। बाबा कह रहे हैं अपने साथ रखो। कहीं जाते हो, बाइक पे बैठे हो, गाड़ी में बैठे हो, आओ बाबा बैठो, आओ बाबा हमारे साथ चलो। हर चीज़ में जब आप अपने को बाबा के साथ में लेके चलोगे तो बाबा का हर पल एहसास होगा। ऐसा लगेगा ही नहीं कि बाबा हमसे कहीं दूर है। बच्चे यही शिक्षा याद रखना, कभी नहीं भूलना। संबंध, स्नेह, स्मृति स्वरूप, साथ साथ सरलता स्वरूप, समर्पण और एक दो के सहयोगी बन सफलता को पाते रहना। सफलता आप सभी बच्चों के मस्तक के बीच चमक रही है। अब बहुत समय हुआ है, और कुछ कहना है? बाबा ने पूछा। अब बहुत समय हुआ, अब और कुछ कहना है? सूक्ष्म वतन में भी बैठे हर बच्चे की दिनचर्या, हर बच्चे का चार्ट सामने रहता है। भल बाबा सूक्ष्म वतन में बैठे हैं, लेकिन बाबा कह रहे हैं मेरा, मेरे पास हर बच्चे की दिनचर्या, हर बच्चे का चार्ट सामने रहता है। व्यक्त रूप से भी अभी तो और ही स्पष्ट रूप से व्यक्त रूप की तुलना में देखते हैं, इसीलिए सभी की रिजल्ट देखते रहते हैं। जितना अव्यक्त स्थिति में स्थित होंगे उतना ही उस अव्यक्त स्थिति से कर्मेंद्रियों द्वारा कर्म ऐसा होगा जैसे श्रीमत राय दे रही है। बाबा ने क्या कहा? जितना ही अव्यक्त स्थिति में स्थित रहेंगे, अव्यक्त स्थिति में स्थित रहेंगे, उतना ही उस अव्यक्त स्थिति से कर्मेंद्रियों द्वारा जो भी हम कर्म करते हैं अपनी कर्मेंद्रियों द्वारा, कर्मेंद्रियाँ मतलब हाथ पैर इस सब के द्वारा जो भी हम कर्म करते हैं, वो ऐसा लगेगा जैसे श्रीमत राय दे रही है। जब भी आप कुछ काम करने जाएंगे तो ऐसा लगेगा जैसे श्रीमत राय दे रही है, बाबा ने कहा है कि ऐसा करना है, बाबा ने कहा है कि ऐसा करना है, क्योंकि हम अव्यक्त स्थिति में हैं और बाबा से कनेक्टेड हैं।
जिस चीज़ के साथ बाबा का स्नेह है, उससे उतना स्नेह रखना ही अपने को सौभाग्यशाली बनाना है। अब बाबा का स्नेह किस चीज़ से है? सर्विस से है। तो बाबा ने कहा, जिस चीज़ के साथ बाप का स्नेह, उसे उतना स्नेह रखना ही अपने को सौभाग्यशाली बनाना है। रग रग में किसके साथ स्नेह था? पाँच तत्वों से नहीं, स्नेह गुणों से होता है। गुण किससे होता है स्नेह? पाँच तत्वों से के शरीर से स्नेह नहीं होता है। स्नेह किससे होता है? गुणों से होता है। तो स्नेह था नहीं है और रहेगा। स्नेह था नहीं है और रहेगा। बाबा कह रहे हैं बच्चों से ऐसा नहीं स्नेह था अब नहीं है, स्नेह तो था, है और हमेशा रहेगा। जब तक भविष्य नई दुनिया ना बनी तब तक ये अटूट स्नेह रहेगा। जब तक कि भविष्य की नई दुनिया नहीं बने, जब तक सतयुग नहीं आ जाता, तब तक ये अटूट स्नेह ब्रह्मा बाबा से रहेगा। स्नेह ब्रह्मा बाबा से, शिव बाबा से स्नेह ये हम सब ब्राह्मण आत्माओं का अंतिम सांस तक रहेगा। स्नेह आत्मा के साथ और कर्तव्य के साथ ही है, तो फिर शरीर क्या अंत तक साथी रहेंगे। जिसका बाप के साथ स्नेह है वही अंत तक स्थापना के कार्य में मददगार रहेंगे। इसीलिए स्नेही होने की कोशिश करो। जिसके बाप के साथ स्नेह है वही अंत तक, जो भी बाबा का स्थापना का कार्य है, जिसका बाबा से के साथ प्यार है, वही अंत तक स्थापना के कार्य में मददगार रहेंगे। इसीलिए स्नेही होने की कोशिश करो। कैसी भी माया आए माया जीत बनना है। जैसे बैच लगाते हो वैसे मस्तक पर ये विजय का बैच लगाओ। बाबा ने कहा जैसे बैच लगाते हो, बाबा का लक्ष्मी नारायण का बैच लगाते हैं, जो भी त्रिमूर्ति का बैच लगाते हैं, ऐसे क्या करो मस्तक पे विजय का बैच लगाओ। मधुबन का नक्शा सारे वर्ल्ड के सामने म्यूजियम के रूप में होना चाहिए। बहुत बड़ा प्लान बाबा कर रहे थे। अविनाशी भंडारा है, इसका और भी ज़्यादा शो करना है। जैसे सभी बच्चे पत्र लिखते थे वैसे ही लिखते रहना, जैसे डायरेक्शन लेते थे वैसे ही लेना। शरीर की बात दूसरी है, सर्विस वही है। इसीलिए जो भी बात हो मधुबन में लिखते रहना, अपना पूरा कनेक्शन रखना। बाबा बच्चों को समझा रहे हैं, बहुत प्यार से समझा रहे हैं कि ब्रह्मा बाबा चले गए हैं, लेकिन आप जैसे पहले पत्र लिखते थे वैसे लिखते रहना, जैसे पहले डायरेक्शन लेते थे वैसे ही लेते रहना, जैसे मधुबन में आते थे वैसे ही आते रहना। तो अपना पूरा कनेक्शन रखना, दूसरों को भी अपनी अवस्था का सबूत देना। आपको देख और भी ऐसा करेंगे। विदाई के समय जब बाबा विदा होने लगे उस समय बाबा बोले, ये तो आप बच्चे जानते हो कि जो भी ड्रामा का पार्ट है इसमें कोई गुप्त रहस्य भरा हुआ है।
जो भी ड्रामा का पार्ट है उसमें कोई गुप्त रहस्य भरा हुआ है। क्या रहस्य भरा हुआ है वह समय प्रति समय सुनाते जाएंगे। अब तो आपका वही यादगार जो आकाश में है, दुनिया वाले इन आंखों से देखेंगे। ये धरती के सितारे जो दुनिया वाले देखेंगे कि ये धरती के सितारे जो आकाश में हमारा यादगार किस रूप में बताया बाबा ने, सितारों के रूप में बताया। कितनी बड़ी हम लोगों को बाबा ने एक उपाधि दी, बोले आपका जो आकाश में यादगार है सितारों के रूप में, तो धरती वाले दुनिया वाले आंखों से देखेंगे कि धरती के सितारे आखिर किसकी श्रीमत पे चल रहे हैं, कौन इनको गाइड कर रहा है। बाबा ने कहा है ज़्यादा समय वहाँ नहीं बैठना है। अच्छा, आज की मुरली में, अव्यक्त मुरली में बाबा ने जो हमें बहुत प्यारी प्यारी डायरेक्शन दी है, एक बार उसको हम रिवाइज करते हैं। बाबा ने हम बच्चों से कहा है कि बच्चों, शक्ति सेना बहुत है, अभी पूरा शक्ति स्वरूप बनना है। अभी हमें क्या करना है? पूरा शक्ति स्वरूप बनना है। अभी तक बच्चे और बाप के स्नेह में चलते थे, अब बाबा से जो शक्ति मिली है उस शक्ति से हम सब बच्चों का क्या कर्तव्य है? औरों को भी ऐसा शक्तिवान बनाना है। वही बाप के स्नेही बाप के साथ अंत तक रहेंगे। जो बच्चे बाबा की सर्विस में उनका ध्यान देंगे, जैसा बाबा की श्रीमत पे चलेंगे और हम औरों को भी शक्तिवान बनाएंगे, तो वही बच्चे बाप के स्नेह के स्नेही होंगे और अंत तक साथ में रहेंगे। अब बाबा ने कहा है कि ब्रह्मा बाबा के और शिव बाबा आपके साथ जब तक स्थापना नहीं हो जाती तब तक साथ ही रहेंगे, और ब्रह्मा बाबा के साथ तो इक्कीस जन्म भी आप रह जा ही पाओगे। और बाबा ने बताया हमें इस मुरली में कि आप सब जो है आप क्या करना है, शीघ्र ही कर्मातीत स्थिति में स्थित रहने का पुरुषार्थ करो। कर्मातीत स्थिति किसको कहते हैं? जो एक पल भी बाबा की याद ना भूले, उस स्थिति को कहते हैं कर्मातीत अवस्था। जैसे यहाँ हर समय बाप दादा के साथ व्यतीत करते थे, वैसे हर कर्म में हर समय अपने को साथ ही रखो, हर समय बाबा को अपने साथ रखो। बच्चे यही शिक्षा याद रखना, कभी नहीं भूलना। सर बाबा ने कहा जिसका बाप के साथ स्नेह है वही अंत तक स्थापना के कार्य में मददगार रहेंगे। जिसका बाबा के साथ स्नेह है वही इसने अंत तक स्थापना के कार्य में मददगार रहेंगे। इसीलिए स्नेही होने की कोशिश करो, कैसी भी माया आए माया जीत बनो। तीसरी बहुत अच्छी चीज़ बाबा ने बताई कि जैसे बैच लगाते हो वैसे मस्तक पर भी विजय का बैच लगाओ। बाकी मधुबन में आते रहना, डायरेक्शन लेते रहना। अब बाबा ने लास्ट में हमें सबको बहुत सुंदर टाइटल दिया कि दुनिया वाले जो आपका आकाश में जो आपका यादगार है, तो दुनिया वाले जब इन आँखों से देखेंगे तो कहेंगे धरती के सितारे आखिर किसकी श्रीमत पर चल रहे हैं।
आज की बाबा की मुरली यहीं पर समाप्त होती है। ओम शांति ओम शांति ओम शांति।